उत्राखंट में दो विधानसभा स्रीटों पर हो रहे उप्चुनाव के लिए कल दस जुलाई को वाटिंग की जाएगी मंगलोर और बदरीनाथ विधानसभा चुनाव को लेकर साहिक मोखे नर्वाचन अजिकारी मस्तू दास नीचानकारी थी उन्होंने बताया कि वधार को सुभा आठ बड़े से शाम शाम शाबजे के बीच मंगलोर और बदरीनाथ विधानसभा के लिए वाटिंग की जाएगी जिनमे से असी गाड़िया मंगलोर के लिए इस्तेमाल की जाएगी जबकि सेश विच अपन गाड़ियां बदरीनाथ विए इस्तेमाल की जाएगी अब दक 15,05,000 में हजार कैश की बरामादी की गई है जबकि 16,57,000 से जादा की मादक पद्दार से जब की गई है कि अगर हम बात करें तो बदिनाथ में दूसर दस पूलिंग सेशन है और मंगलोर में 132 पूलिंग सेशन है इसकार हमारे फुल 342 पूलिंग सेशन पर कल सुबह आठ बजे से और साएं छे बजे के बीच मत्यान होना है आज हमारी सभी पूलिंग पार्टियां मूब कर चुकी है 17 पूलिंग पार्टियां कल जो बदिनाथ की दूरस्ट पूलिंग पार्टियां थी वो कल मूब कर चुकी थी और मंगलोर की 132 पूलिंग पार्टियां आज ही मूब करने थी जिसमें से बद्रिनाथ की 177 पोलिंग पार्टियां हमारी अपने पोलिंग स्टेशन पे पहुंच गई है और मंगलावर की जो 132 पोलिंग पार्टियां वो सब की सब अपने पोलिंग स्टेशन पे पहुंच चुकी है बरिनात में आप लोगों को पता लगा होगे शेलंग के बीच शेलंग और जोशिमट के बीच में थोड़ सा लैंड स्राइड हो गया था इसलिए वहां पर लगवग 32 पॉलिंग पार्टी हमारी रुख गई थी उनका भी ट्रांस्मेंट चल ला है लगवग 18 पॉलिंग पार् जो एक आत्गंटे के अंदर अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएंगी दूसरी साइड में रिजर्ब वैकल की सब्सेंट भीवस्ता वहां पर रखी गई है ताकि अगर पॉलिंग पार्टी के ट्रांस्मेंट की नववत आए तो उनका परियोग हो सके बाकी जो लगवग वहां से चार से साढ़े चार किलोमेटर उनको पैदर चलना पड़ेगा और अभी मूब कर चुकी वहां से सेलंग से उनके साथ सब्सेंट लेवर लगा दी गई है पोलिंग मैट्रियल के लिए और पोलिंग पार्टिया अभी निकल चुके लगवग एक दो गंट के अंदर सबी पोलिंग पार्टियां बद्रिनाथ की भी अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाएंगी इस बीच अगर हम